जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मेगलेडॉन और मौसिसौरस की इन दोनों जीवों की लड़ाई उतनी ही एतिहासिक होती जितनी की जस्टिस लीग वर्सिस एवेंजर्स की एक तरफ होती मेगलेडॉन जिनने सबसे ताकतवर शार्क माना चाता था वहीं दूसरी तरफ एक मौसिसौरस होता जिनने एक्वेटिक रेप्टाइल का राजा का दर्जा दिया जाता है हाला कि इतिहास में इन दोनों भयंकर जीवों की लड़ाई कभी भी नहीं हुई क्योंकि दोनों की अस्तित्व में पांच करोर साल का फरत था विग्यानिकों को मिले फॉसिल से हमें यह पता चलता है कि इस धरती पे मौसिसौरस पहले आए लेकिन क्रिटेशिस पीरिड के अंत में धरती पे ऐसी महा प्रले आई जिसने मौसिसौरस को खत्म कर दिया